तो ये है log footage और अब जो आप ये फुटेज देख रहे हो ये है कलर ग्रेडेड फुटेज। तो अगर आपको भी ये क्वेश्चन है कि ये log footage क्या होती है, C log, S log, N log, ये सारे लॉग फॉर्मेट्स क्या होते हैं और कैसे आप अपनी एक log footage को लेके उसको कलर ग्रेड कर सकते हो, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। So let's get started. तो सबसे पहले समझते हैं कि log footage होती क्या है। तो अगर आप कैनन का कैमरा यूज़ कर रहे हो, आपके कैमरा में c-log होगा, नाइकॉन में n-log होता है, सोनी में s-log होता है। हर एक कैमरा मैन्युफैक्चरर का अपना एक लॉग प्रोफाइल रहता है, ठीक है। तो मान लेते हैं मैं अभी एक कैनन से शूट कर रहा हूँ तो मैं c-log में शूट कर रहा हूँ। अब हर एक कैमरा में लॉग फॉर्मेट शायद अवेलेबल ना हो, ये डिपेंड करता है। स्पेशली जो एंट्री लेवल कैमरास होते हैं उसमें लॉग नहीं मिलता, थोड़े से जो एक्सपेंसिव कैमरास होते हैं वहाँ पे log footage का ऑप्शन मिलना शुरू हो जाता है। तो अब क्वेश्चन आता है कि लॉग होता क्या है। आपके कैमरा में नॉर्मली दो ऑप्शंस रहती हैं, एक होता है रेक 709, एक होता है c-log. नॉर्मली जो आप वीडियो शूट करते हो वो रेक 709 में वीडियो शूट होता है, जो एक स्टैंडर्ड प्रोफाइल है जहाँ पे आपकी जो वीडियो है वो कैमरा खुद प्रोसेस करके देता है। उसमें saturation, clarity, contrast, even noise reduction, ये सब अप्लाई होके फिर आपको एक वीडियो मिलती है। लॉग फॉर्मेट क्या होता है? log video में ऑलमोस्ट फ्लैट फुटेज होती है, उसमें कलर्स भी ज़्यादा पंची नहीं होते, कॉन्ट्रास्ट कम होता है, सैचुरेशन लेवल आपको उतना हैवी नहीं मिलता, नॉइस रिडक्शन भी उतनी हैवी नहीं अप्लाई होती। और इसका बेनिफिट ये मिलता है कि आप अपने हिसाब से एडिटिंग में जाके log footage को अपने हिसाब से कलर ग्रेड कर सकते हो, अपने हिसाब से उसमें कितना कॉन्ट्रास्ट देना है, कितनी शार्पनेस देनी है, कितनी क्लैरिटी देनी है, कितना नॉइस रिडक्शन अप्लाई करना है, वो सब आप अपनी मर्जी से बाद में कर सकते हो instead of relying on your camera. बस यहाँ पे मैं एक कंफ्यूजन दूर करना चाहूँगा कि log footage और रॉ फुटेज में डिफरेंस होता है। Log is not a raw footage. जैसे फोटोज़ में होता है ना जेपेग और रॉ फॉर्मेट, जहाँ पे जेपेग में प्रोसेस्ड फुटेज मिलती हैं, तो आप ये बोल सकते हो जो जेपेग फोटो है ना, it is just like rec 709 जो वीडियो में होता है, बट फोटो का जो रॉ फॉर्मेट है वो वीडियो का लॉग फॉर्मेट नहीं है। फोटो के रॉ फॉर्मेट में एकदम रॉ डिटेल्स होती हैं, उसमें कैमरा कुछ भी प्रोसेसिंग नहीं अप्लाई करता। log footage में प्रोसेसिंग हल्की सी अप्लाई होती है। वीडियो में भी रॉ फॉर्मेट आता है बट वो बहुत ही हाई एंड कैमराज में आता है और वो नॉर्मली कंज्यूमर कैमराज में आपको इतना ईजिली देखने को नहीं मिलता। तो जो वीडियो का log footage है वो स्लाइटली प्रोसेस्ड होता है but rec 709 heavily processed होता है। तो अब क्वेश्चन आता है कि हम log footage में शूट करते क्यों हैं जब हम रेक 709 में शूट करके बढ़िया कलर्स एंड डायनामिक रेंज निकाल सकते हैं। तो let's talk about the benefits of log footage. सबसे पहला बेनिफिट है डायनामिक रेंज का। अब होता क्या है, जब आप लॉग प्रोफाइल में वीडियो को शूट करते हो ना, as compare to rec 709।
nine आपको log footage में डायनामिक रेंज ज़्यादा मिलती है। डायनामिक रेंज क्या है? हाईलाइट्स और शेडोज़ का डिफरेंस। इस वीडियो का एग्जांपल देता हूँ, अगर आप log footage में देखोगे आपको काफ़ी बढ़िया कलर्स दिख रहे होंगे, शेडोज़ और हाईलाइट्स का डिफरेंस कम दिख रहा होगा। क्यों? बिकॉज एडिटिंग में जाके मैं वीडियो में अपने हिसाब से हाईलाइट्स को भी रिकवर कर सकता हूँ, शेडोज़ को भी रिकवर कर सकता हूँ। वही अगर मैं रेक 709 की बात करूँ, उसमें आप उतना ईजिली नहीं कर सकते बिकॉज कैमरा ऑलरेडी उसको प्रोसेस कर रहा है। तो जो स्कोप है ना कि आप कितना हाईलाइट्स या शेडोज़ को टच कर सकते हो, वो लिमिटेड रहता है। log footage में वो जो आपके पास फ्रीडम है हाईलाइट्स और शेडोज़ के डिफरेंस एडजस्ट करने का, वो ज़्यादा रहता है। अगला डिफरेंस आता है बिट रेट का। तो अगर मैं रेक 709 वीडियो की बात करूँ तो on an average cameras 8 bit पे वीडियो को शूट करते हैं रेक 709 में। अब 8 बिट में आपको 16 मिलियन कलर्स मिलते हैं जो सुनने में बहुत ज़्यादा लगते हैं, बट <laughs> यहाँ पे ट्विस्ट आता है कि जो आप log footage में वीडियो शूट करते हो ना, ऑन एन एवरेज अगर आपका कैमरा 10 बिट में log footage को शूट कर रहा है तो आपको 1 बिलियन कलर्स मिलते हैं। तो आप सोचो 16 million versus 1 billion, obviously 1 billion ज़्यादा है। तो log footage में शूट करने का बेनिफिट ये मिलता है कि आपको जो शेड्स ऑफ कलर्स है ना वो बहुत ज़्यादा मिलते हैं। इस वजह से जब आप वीडियो को एडिट भी कर रहे होते हो ना, तो रेक 709 में जब आप कलर्स को बहुत ज़्यादा एडजस्ट करोगे तो अजीब सी लाइन्स दिखनी शुरू हो जाती हैं, इसको कलर बेंडिंग बोलते हैं। वो चीज़ आपको log footage में उतना ईजिली नहीं मिलेगा, जिस वजह से आप कलर्स को बहुत अच्छे से अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। नेक्स्ट बेनिफिट लॉग प्रोफाइल में शूट करने का ये है कि जैसे मैंने आपको बताया रेक 709 में ऑलरेडी आपको प्रोसेस्ड वीडियो मिलती है, लॉग में आपको प्रोसेसिंग बहुत कम मिलती है। इसका बेस्ट एग्जांपल लेते हैं, मान लेते हैं आपको पास्ता खाना है, ठीक है, आपने जोमेटो में स्विगी से ऑर्डर किया और अब जो आपको पास्ता मिलेगा वो बना बनाया है, ज़्यादा से ज़्यादा आप उसमें ऊपर से नमक या ये चीज़ें ही एडजस्ट कर सकते हो। वही हाल रेक 709 का है कि आपको बना बनाया मिल रहा है, थोड़ी बहुत आप एडिटिंग कर सकते हो। Log footage is just like कि आप घर में खुद पास्ता बना रहे हो तो अपने हिसाब से कितना पास्ता डालना है, कितनी सॉस डालनी है, कितना नमक डालना है, कितनी सब्जियां डालनी है, सब आपके कंट्रोल में है। तो एक तरीके से log footage में भी वही होता है कि जो कैमरा है वो बहुत ही कम प्रोसेसिंग अप्लाई करके देते हैं, आप अपने हिसाब से एडिटिंग में उसको एडजस्ट कर सकते हो। अब वैसे तो रेक 709 के सारे बेनिफिट्स हैं, कुछ भी ड्रॉबैक नहीं है, बस एक चीज़ को छोड़ के, और वो है लो लाइट में विजिबल नॉइस। और होगा क्या, जब आप अंधेरे में या कम लाइट में शूट करोगे ना, लॉग में आपको नॉइज़ बहुत ईजीली दिखेगी, बट वही चीज़ आप रेक 709 में करोगे तो उतनी नॉइज़ नहीं दिखेगी। क्यों? बिकॉज रेक 709 में कैमरा इंटरनली नॉइस रिडक्शन लगा रहा है, बट जब आप लॉग में शूट करते हो तो आपको पोस्ट प्रोसेसिंग में बहुत अच्छे से नॉइस रिडक्शन करना पड़ता है, तो उसमें कई लोगों के लिए थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है। तो अगर आप लो लाइट में ज़्यादा शूट करते हो, I would suggest as a beginner आप रेक 709 में शूट कर सकते हो। लास्ट बेनिफिट की मैं बात करना चाहूँगा जो होता है कि अगर आप मल्टीपल कैमरा से शूट कर रहे हो, मान लेते हैं आप एक वेडिंग शूट कर रहे हो, कुछ फंक्शन है जहाँ पे आप 2, 3 या 4 कैमराज यूज़ कर रहे हो, ठीक है, या मान लेते हैं आप एक कैमरा यूज़ कर रहे हो, एक गोप्रो, एक ड्रोन यूज़ कर रहे हो, तो आजकल ड्रोन एंड एक्शन कैमराज में भी log footage आ गई है। तो अगर आप सारे कैमराज में लॉग में शूट करोगे ना तो कलर मैच करना बहुत ईजी है, जो आप रेक 709 में उतना ईजिली मैच नहीं कर पाओगे। तो ये तो थे बेनिफिट्स लॉग में शूट करने के बाद। कुछ चैलेंजेस भी है जो मैं बताना चाहता हूँ। जब आप लॉग में शूट करना शुरू करोगे ना, आपको सबसे बड़ी दिक्कत ये आएगी कि यार एक्सपोजर सही नहीं आ रहा, क्योंकि आपकी स्क्रीन में फेडेड से कलर दिखेंगे, आपको पता ही नहीं लगेगा एक्सपोजर कैसा आ रहा है। तो मैं आपको कुछ ट्रिक्स बताता हूँ जिसको यूज़ करके आप सही से एक्सपोजर मैनेज कर सकते हो। तो ये कुछ टूल्स हैं जिनको आप इन कैमरा यूज़ कर सकते हो, और कई कैमराज में इवन जो आजकल नए कैमराज आ रहे हैं स्पेशली, उनमें एक ऑप्शन होता है जहाँ पे आप लट को एनेबल कर सकते हो। तो कैमरा में ही लट एनेबल हो जाता है, जैसे आर सेवन एंड आर फाइव में मेरे ऑप्शन है कैनन के, कि उसमें मैं c-log में जाके अपने लट को अप्लाई कर सकता हूँ, और अब जो मुझे प्रीव्यू स्क्रीन में दिखेगा ना, वो ऐसा दिखेगा कि जब मैं उसमें लट लगाऊंगा तो मुझे कैसा आउटपुट दिखेगा। तो बेसिकली आपको कलर्स एकदम बढ़िया दिखेंगे, बट वो शूट लॉग में हो रहा होगा। बट अगर आपके कैमरा में फीचर्स नहीं है तो the only option is external monitor use करना। तो एक्सटर्नल मॉनिटर्स आते हैं, सात आठ हज़ार से शुरू हो जाते हैं, एक लाख तक जाते हैं, डिपेंडिंग आप कौन सा मॉडल लेते हो। तो मॉनिटर का आपको बेनिफिट क्या मिलता है, कैमरा के साथ एक एक्सटर्नल मॉनिटर लग जाता है जिसकी स्क्रीन बड़ी होती है, ऑन एन एवरेज फाइव इंच की स्क्रीन होती है। उसमें आप जैसे ही कैमरा से कनेक्ट करोगे ना, आप लट अप्लाई कर सकते हो। लट क्या होता है, लुकअप टेबल। बेसिकली जो आप जब एडिटिंग करोगे ना और वो लट अप्लाई करोगे, वो वीडियो कैसे दिखेगी वो आप मॉनिटर में ही देख सकते हो, रिकॉर्ड करने से पहले, रिकॉर्ड करते हुए। तो उससे बेनिफिट ये होता है कि आप एक्सपोजर और कलर्स अच्छे से मैनेज कर सकते हो। तो अगली ऑप्शन आपको ये मॉनिटर की मिलती है, जिसमें अगेन आपको काफ़ी फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि अगर आपको ज़ीब्रा एनेबल करना है या फिर आप फॉल्स कलर एनेबल करना चाहते हो, तो ये सारे ऑप्शंस मॉनिटर में भी मिल जाते हैं। तो अब हमने बात कर ली कि लॉग होता क्या है, कैसे लॉग को शूट करना है। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कि log footage को एडिट कैसे करना है। तो जब आप log footage को अपने एडिटिंग सॉफ्टवेयर में लेके आओगे ना, आपको देखने में बहुत ही डीसैचुरेटेड डल सी वीडियो लगेगी। तो इसको एडिट करने का सबसे पहला स्टेप होता है लट अप्लाई करना, जैसे मैंने आपको पहले बताया था। अब जो लट्स होते हैं, आप गूगल पे सर्च करो, आपके कैमरा को आपको उस कैमरा वेबसाइट पे ही मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके सीधा अप्लाई कर सकते हो, जिसका नाम होता है रेक 709 लट। ठीक है, तो रेक 709 लट आप डाउनलोड करो, उस सॉफ्टवेयर में उस फुटेज के ऊपर लगाओ, आपकी फुटेज एकदम बढ़िया बन जाएगी। अब नेक्स्ट स्टेप है, अगर आप खुद उसको कलर ग्रेड करना चाहते हो अपने हिसाब से, तो फर्दर आप कर्व टूल्स में या कलर टूल्स में जाके अपने हिसाब से जो भी आपको color grading करनी है वो आप हाईलाइट, शेडोज या मिड टोन्स में कर सकते हो। तो आई होप आपको समझ आ गया कि log footage होती है और कैसे उसको शूट और एडिट करना है। लास्ट में बस ये बोलना चाहूँगा कि log footage के बहुत बेनिफिट्स होते हैं, बट कई लोगों के लिए स्टार्टिंग में ये ड्रॉबैक्स होंगे कि स्टोरेज बहुत ज़्यादा लेती है लॉग प्रोफाइल, तो ऑलमोस्ट डबल के आसपास आपकी स्टोरेज अब लगने वाली है अगर आप लॉग में शूट करोगे। और दूसरा डिफरेंस ये होता है कि उसको कलर ग्रेड करना ना एक एक टेक्निक है, एक प्रोसेस जो टाइम लेती है। तो color grading की भी वीडियोस अगर आपको चाहिए कमेंट करके बता देना, मैं धीरे धीरे प्लान कर दूंगा। तो आई होप वो भी वीडियोस आपको हेल्प करेंगी। तो अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। I see you in the next video, तब तक take care and keep clicking.